हैदराबाद ने राजस्थान रॉयल्स को हरा दिया है और सीधा पहुंच गई है वो फाइनल में, जिसकी वजह से दोस्तों हैदराबाद फाइनल में होने से पहले ही फाइनल का मैच जीत चुकी है। वो कैसे? क्योंकि दोस्तों हैदराबाद वो ही टीम है जो पिछले साल दसवें पायदान पे थी, लेकिन दोस्तों उस एक बंदी की वजह से जिसने दोस्तों अपनी पूरी जान लगा दी, दिमाग लगा दिया और एक सबसे बड़ा फैसला लिया जिससे कि उसने पैट कमिंस को अपनी टीम में लिया, वो भी बीस करोड़ रुपए में, जिससे कि दोस्तों सारे ही सारे ओनर उस पर हंस रहे थे, लेकिन दोस्तों उसने अपने पे हौसला रखा और अपने दिमाग पे भरोसा रखा और पैट कमिंस को खरीद कर उसने दिखा दिया कि उसने कोई घाटे का सौदा नहीं किया था। वो पैट कमिंस जिसने अपने दिमाग का सहारा लेकर हैदराबाद को फाइनल तक पहुंचा दिया है। बहुत सारे लोग दोस्तों आरसीबी के फैन हैं, सीएसके के फैन हैं, मुंबई के फैन हैं, लेकिन हैदराबाद की ऐसी परफॉर्मेंस देख के लोग हैदराबाद के फैन बनते जा रहे हैं। दोस्तों kavya manon के फैन बनते जा रहे हैं। जिस तरह उन्होंने बोल्ड फैसला लिया, अपने दिमाग का सहारा लेके एक अच्छा फैसला लिया, तो कह सकते हैं दोस्तों kavya manon को मिलना चाहिए खिताब, क्योंकि उसने किया है करोड़ों का अच्छे से हिसाब। कई लोग तो ये कह रहे थे कि फिसड्डी टीम है, इस बार भी दसवें पायदान में रहेगी, लेकिन हैदराबाद ने ऐसे सोचने वालों का मुंह ही बंद कर दिया है, क्योंकि वो सीधा अब फाइनल में पहुंच चुकी है। दोस्तों हैदराबाद ऐसी टीम है जिस जो कि बिल्कुल भी फेवरेट नहीं है, क्योंकि उसमें कुछ ही खिलाड़ी ऐसे हैं जो भारत की तरफ से बहुत ही खतरनाक खेलते हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों हैदराबाद की टीम को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाने लग रहा है उनकी हार्डवर्क की वजह से, पैट कमिंस की वजह से। जिस तरीके से पैट कमिंस ने सेमीफाइनल पे अपना दिमाग लगाया, बॉलरों को अच्छे से रोटेट किया और एक सौ अस्सी से भी कम का टारगेट चेज नहीं होने दिया। दोस्तों यही होती है खतरनाक टीम की पहचान। पैट कमिंस हैदराबाद को ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरह बनाते जा रहे हैं जो कभी हार नहीं मानती। दोस्तों पैट कमिंस की बहुत ज़्यादा तारीफ होनी चाहिए, क्योंकि उसने ही हैदराबाद को इतने ऊपर तक पहुंचाया। हमारे उनकी टीम में खतरनाक खिलाड़ी भी हैं, लेकिन दोस्तों कप्तान की भूमिका बहुत अहम होती है। अहम था kavya manon का वो फैसला, क्योंकि दोस्तों सब उसको बच्ची समझ के हंस रहे थे। जी हाँ दोस्तों, जब बोली लग रही थी सब उस पर हंस रहे थे कि ये तो बच्ची है, क्या इसने फैसला ले लिया। क्योंकि पैट कमिंस पे सिर्फ सात करोड़ के आसपास की ही बोली लगी थी, क्योंकि मुंबई और सीएसके भी पैट कमिंस को खरीदना चाह रही थी, लेकिन उनके ओनर को ये नहीं पता था कि kavya manon तो आज पैट कमिंस को खरीदने ही आई है, क्योंकि उसको पता था, उसकी पारदर्शी नज़र थी। वो जानते थे कि जो बंदा ऑस्ट्रेलिया टीम को वर्ल्ड कप जिता सकता है वो हमको आईपीएल भी जिता ही सकता है, और हुआ भी बिल्कुल वैसा ही। दोस्तों जब उसने बीस करोड़ में kavya manon ने खरीदा पैट कमिंस को, सबके सब उसका मुंह देख के हंस रहे थे कि बोलो ये तो बच्ची है, क्या इसने डिसीजन ले लिया। लेकिन आज उसी बच्ची ने सब बड़े बड़े ओनर को हैदराबाद की जीत से जवाब दे दिया है। दोस्तों इतनी बड़ी बोली लगाना वो भी एकदम से बहुत चौंकाने वाली बात थी, क्योंकि कहाँ सीएसके और मुंबई इंडियंस सात करोड़ के आसपास ही पैट कमिंस को खरीदना चाह रही थी, वहीं दोस्तों kavya manon ने हैदराबाद की तरफ से उन पर सीधे बीस करोड़ ही खर्च कर दिए। और दोस्तों आज देखो इसलिए बोल रहे हैं kavya manon को मिलना चाहिए खिताब, क्योंकि उन्होंने किया है करोड़ों का अच्छे से हिसाब। दोस्तों अच्छे से उन्होंने हिसाब किया है। दोस्तों ये बात तो आप भी जानते होंगे कि कई लीग ने ऐसे ऐसे खिलाड़ियों को लिया है जिसमें उन्होंने करोड़ों खर्च कर दिए, लेकिन फिर भी वो बिल्कुल भी ना चले। तो इस हिसाब से तो kavya manon ने बहुत ही अच्छा फैसला लिया। पैट कमिंस अगर चलते नहीं तो अपना दिमाग तो लगाते। देखना धीरे धीरे करके हैदराबाद की टीम लोगों के दिलों में अपनी जगह जरूर बनाएगी। दोस्तों बात सही लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम।